नहीं है प्राइम टीवी सच साहस सरोकार स्वताह मंदिर में लग जाती है आग खुश होकर मा देती है गर्शन भक्तों को होता है माता का इंतजार मंदिर में उठती है आग की तेज लप्टे भक्त लगाते हैं माता के जैकारे भारत एक ऐसा देश है जहां हर शोहर में हजारों की संख्या में मंदिर और सभी मंदिरों की अलग-अलग मानित आएं मंदिरों में देश के कुने-कुने से लोग अपनी मनों काम नाएं लिए पूजा अर्शना करनी आते हैं इन सभी मंदिरों में बहुत से मंदिर अपने विभिन चमतकारों के लिए प्रसदु और इन मंदिरों के चमतकार एक रहसे हैं इन रहस्यों के सच से आज तक परदा नहीं उठाया है कोई भी आज तक इन रहस्यों के सच्चाई से रूबरू नहीं उठाया है इन रहस्यों में कितना सच है या कितना अंधिविश्वास है कोई नहीं जानता है इन मेंसे कई मंदिर सधियों पुराने हैं तो कोई बर्चों पुराने है ना इन मंदिरों के रहस्य का कोई सबूत है ना कोई गवाः ऐसे में बस इन मंदिरों के चमतकार ही इनकी सच्चाई का सबूत जो दूर दूर से लोगों को इन मंदिरों की तरफ आकरशित करता है ऐसे ही चमतकारी मंदिर के बारे में जहां लोग दूर दूर से अपनी मुराद लेकर आते हैं एक ऐसा मंदिर जहां खुद बखुद देवी मा की मूर्ती में आग लग जाती है जहां मंदिर में आग लगने से लोगों को डर नहीं लगता आग लगते ही लोग बेखौफ होके माता की जैकारी लगाने लगते हैं डर के साय से दूर इस अगनी को देखने लोग दूर दूर से आते हैं लोग यहां माता की शक्ती पर इतना भरोसा करते हैं कि मंदिर में अगनी प्रज्यलित होते ही मंदिर से दूर जाने की बजाते हैं लोग अधिक से अधिक संख्या में अगनी के दर्शन करने आते हैं और जोर-जोर से माता के जैकारे लगाते हैं माता से अपनी मनोकामना पूरी करने की गुहार लगाते हैं और लोगों का ऐसा मानना है कि अगनी के सामने मांगी गई सब भी मुरागी पूरी हो जाती है। और लोगों का ऐसा भी मानना है कि यहां निसंतानों को संतान मिल जाती है और बीमार को रोग से मिलती है मुखान। लोग अपनी सभी मनवकामनाओं के पूरा होने की उम्मीद लिए मंदिर में गर्शन के लिए आते हैं मंदिरों के चमतकार के कई सबूत हैं बहुत से चमतकार बक्तों के लिए माता के आशिरुवात के रूप में होते हैं आज हम आपको एक ऐसा ही चमतकारी मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं जहां माता के चमतकार का भक्त इंतजार करते हैं राजस्थान के उद्यपुर शहर से करीब साथ किलो मीटर की दूरी पर अरावली की पहाड़ियों में स्थित है या मंदिर जो की बहुत ही चमतकारी मंदिर है शह मंदिर एक जाना माता मंदिर के नाम से जाना जाता है इस मंदिर की महिमा बहुत ही निरादी है इस मंदिर की बहुत सी ऐसी बाते है जो सभी को हैरान करनी के लिए काफी है इस मंदिर में ना कोई हाई सेक्यॉरिटी है, ना कोई क्यामरे की निगरानी, ना कोई पंडित है, ना कोई पुजारी, और तो और इस मंदिर पर छट तक नहीं है खुले में बना ये मंदिर अपने आप में एक रहसे है, जो की अभी तक सुलज नहीं पाया है बस ये रहस्य लोगों को आज तक हैरान करता है माता इडाना का ये मंदिर कई रहस्यों को अपने अंदर दबाई हुए है भक्तों को बस माता के दर्शन के इच्छा होती है और माता अपने भक्तों को अगनिस्नान का अगनी के रूप में दर्शन देती है आईए जानते हैं माता के अगनिस्टनान के बारे में कि आखिर माता अगनिस्टनान क्यों करती है 600 साल पुराना इडाना माता का या मंदिर एक अनोखा चमतकारी मंदिर जहां माता के मंदिर में अपने आप ही आग लग जाती है या आग अपने आप लगती है या कोई और लोगों को इस आग के जरीए ध्रमित कर रहा है या कोई नहीं जानता पहां के लोगों का ऐसा मानना है कि जब माता खुश होती है तब वो अगनिस्टनान के जरीए अपनी खुशी जाहिर करती है माता के इस मंदर में कभी आग की उची लप्टे प्रकट हो सकती है शेयाग की लप्टे इतनी तेज और विशाल काय होती है कि माता के इस अगनी स्नान में माता की प्रतिमा को छोड़ कर सब कुछ जल कर फाक हो जाता है एजाना माता मंदिर में लगी इस आग को लोग माता का अगनी स्रान कहते हैं लोगों का ऐसा कहना है कि मंदिर में आग कोई नहीं लगाता है किसी और के आग लगाने का कोई सबूत भी अभी तक नहीं मिल पाया है पस मंदिर के मुख्य हिस्से में अच्छानक आग लग जाती है आग लगने के बाद माता के मंदिर के आसपास सब खुझ जल कर खाख हो जाता है लेकिन माता के मूर्ती जस्की तस रहती है और कोई बाहरी नुक्सान भी नहीं होता है अपने आप ही माता अगनिस्नान करती है और अपने आप ही आग बुझ जाती है खास बात यह है कि माता के मंदिर में आग लगने की लोग मनो कामनाय करते हैं लोग इस इंतजार में रहते हैं कि माता भक्तों से कब प्रसन होंगी और कब अगनिस्नान के जरीए उन्हें दर्शन दें। लोग बिना डरे इस अगनिस्नान के दर्शन करते हैं और माता से अपनी मुरादे पूरी करने की दुआ मांगते हैं। माता के मंदिर में दूर हो जाते हैं रोक जीहां इडाणा माता मंदिर लक्वा के मरीजों के ठीक होने के लिए प्रशिद्ध है साथी निसन तानों के लिए भी ये मंदिर एक चमतकार जैसा है आई जानते हैं मंदिर के चमतकारों के बारे में मंदिर में शद्धालों सच्ची आस्था के साथ आते हैं इस मंदिर की ऐसी मानिता है कि लकवी का मरीज मंदिर में दर्शन कर ले और एक रात मंदिर परिसर में सो ले तो वा ठीक हो जाता है कहा जाता है कि माता इडान रात में मंदिर परिसर में तहलती और माता की परचाई पढ़ते ही लकवा ग्रसित मरीज बिलकुल ठीक हो जाता है और अपने पैरों पर चलने लगता है कहा जाता है कि इस मंदिर में तर्शन के बाद निसंतान दंपत्ती को संतान की प्राप्ती हो जाती है अगनिस्नान के समय मांगी गई भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है मा के दर्बार में शद्धालों के सभी कश्ट दूर हो जाती है मंदिर में भक्त अपनी मनोकामना पूरी होने पर त्रिशूल चढ़ाते हैं कहते हैं भक्त मनोकामना पूरी होने पर त्रिशूल चढ़ा कर अपनी खुशी का इजहार करते हैं निशंतान दंपत्ती, संतान प्राप्ती की बाद मा की दर्बार में ज्गूला चढ़ाते हैं। साथ ही मा का श्रेंगार कराते हैं और माता इडाना का चैकारा गोवर्ण। मंदित में भक्त कभी निराश निहां रहते हैं। माता इंडाना का अगनी स्नान हकीकत है या कोई छलावा ये तो इश्वार ही बता सकता है या फिर माता इंडाना लेकिन वक्तों का माता पर अटूट विश्वास है पर हर इंसान इन रहस्यों के बारे में चानकारी से रूबरू होना चाहता है आगे भी हम कई ऐसे रहस्यों क की परताल करेंगे जो जोड़े रही हमाई साथ प्राइम टीवी के साथ नमस्कार अब कुछ पाव पुश्पर अब